आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। इसमें हमसे क्या कह रहे हैं, परवलय y स्क्वायर बराबर x और x स्क्वायर बराबर आठ वाई एक दूसरे को किस कोण पर काटते हैं। तो देखिए, हमें यहाँ पर दो परवलय दिए गए हैं। पहला है y स्क्वायर बराबर x, तो ये मैंने यहाँ पर बना दिया है। ये वाला आपका परवलय है y स्क्वायर बराबर x का, ठीक है। फिर एक दूसरा परवलय है x स्क्वायर बराबर आठ वाई, तो ये आपका परवलय है x स्क्वायर बराबर आठ वाई वाला, ठीक है। अब ये एक दूसरे को किन्हीं बिंदुओं पर काटेंगे, तो जिन बिंदुओं पर वो काटेंगे वो वहाँ पर कोण कितना बनेगा ये हमें बताना है। तो देखिए, ये मान लिया यहाँ पर इस बिंदु पर और इस बिंदु पर काट रहे हैं, तो इस बिंदु पर इनके बीच में कोण कितना बन रहा है हमें यही बताना है। तो देखिए, हम क्या करेंगे कि सबसे पहले तो इस परवलय के लिए स्पर्श रेखा निकालेंगे, ठीक है। फिर इसी तरह से इस परवलय के लिए स्पर्श रेखा निकालेंगे और फिर हम दोनों के बीच में ये इसके लिए स्पर्श रेखा हो जाएगी और ये इसके लिए स्पर्श रेखा हो जाएगी और फिर दोनों के बीच में जो कोण है वो हम बता देंगे। लेकिन स्पर्श रेखा के लिए जो हमें क्या निकालना पड़ेगा, उसकी प्रवणता निकालनी पड़ेगी m। स्पर्श रेखा का समीकरण निकालने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उसकी प्रवणता से ही हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। अब हमें ये स्पर्श रेखा की प्रवणता मिलेगी कैसे? तो देखिए, स्पर्श रेखा की प्रवणता कुछ और नहीं बल्कि जिस बिंदु पर वो एक दूसरे को वक्र काटते हैं उस बिंदु पर हम क्या करेंगे, y का जो भी हमें दिया हो गया वक्र उसका ढाल निकालेंगे उस बिंदु पर। वही ढाल ही क्या होगा, उस इस पर, उस पर स्पर्श रेखा की प्रवणता होगी। तो देखिए, हम यहाँ पर लिखेंगे माना वक्र, ठीक है, कौन सा वक्र, y स्क्वायर बराबर x के स्पर्शी, स्पर्शी की प्रवणता, प्रवणता m1 है तथा x स्क्वायर बराबर आठ वाई के स्पर्शी की प्रवणता, स्पर्शी की प्रवणता क्या है, m2 है, ठीक है। तब अब देखिए, सबसे पहले तो हमें ये प्रतिच्छेद बिंदु निकालना पड़ेगा जहां पर ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, तो वो कैसे निकाले, निकालेंगे, इन दोनों वक्रों से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमें वक्र क्या दिया है, y स्क्वायर बराबर x और दूसरा दिया है x स्क्वायर बराबर आठ वाई। तो जो ये x का मान दिया है y स्क्वायर, वो मैं यहाँ रख सकता हूँ, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, देखिए y स्क्वायर का स्क्वायर बराबर आठ वाई। तो ये क्या हो जाएगा, अब यहाँ से ये हो जाएगा y की घात चार माइनस का आठ वाई बराबर जीरो, ठीक है।
तो इसका मतलब क्या आ जाएगा यहाँ से? ये आ जाएगा आपका y, कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा? Y की घात तीन माइनस का आठ बराबर ज़ीरो, ठीक है? तो यहाँ से एक तो y बराबर ज़ीरो आ जाएगा और एक क्या होगा? Y क्यूब बराबर होगा आठ, तो y बराबर कितना हो जाएगा? दो, क्योंकि घनमूल ले लेंगे तो y बराबर दो आ जाएगा। तो x बराबर क्या आएगा? देखिए x बराबर एक तो ज़ीरो हो जाएगा, जब y बराबर ज़ीरो तो x बराबर भी ज़ीरो। कहाँ से निकाल रहे हैं हम? यहाँ से, ये क्योंकि x बराबर y स्क्वायर है, तो यहाँ से x बराबर कितना आ जाएगा? Y का स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा? चार। तो हमारा बिंदु कौन कौन सा आ गया? एक तो हमारा बिंदु आ गया ज़ीरो ज़ीरो और एक बिंदु आ गया हमारा चार कॉमा दो। तो ये वो दो बिंदु हैं जिस पर ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, यानी कि एक दूसरे को काट रहे हैं। तो एक तो मूल बिंदु ही है ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, एक तो मूल बिंदु हो गया और एक ये वाला बिंदु हो गया कौन सा? चार कॉमा दो, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है कि अब हमें इस बिंदु पर इनके बीच में कोण निकालना है कि कितना कोण है। देखिए अब हम क्या करेंगे, पहले वक्र का अवकलन करेंगे। तो हम यहाँ लिखते हैं वक्र y स्क्वायर बराबर x का अवकलन करने पर, तो इसके अवकलन से हमें क्या मिलेगा? वक्र की ढाल मिलेगी, वही क्या होगी? स्पर्श रेखा की प्रवणता होगी। तो हम यहाँ लिखेंगे y स्क्वायर का अवकलन कितना आएगा? दो वाई और dy by D x और x का अवकलन कितना होगा? एक, ठीक है। तो फिर dy by D x बराबर कितना हो जाएगा? एक बटे में दो वाई, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम dy by D x का मान कौन से बिंदु पर निकालेंगे? हम बिंदु ज़ीरो ज़ीरो पर निकालेंगे। तो ये कितना हो जाएगा? एक बटे में दो गुणा ज़ीरो, इसका मतलब ये कितना हो जाएगा? अनंत हो जाएगा। इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, एक्स स्क्वायर बराबर आठ वाई का अवकलन करेंगे। हम दोनों बिंदुओं के लिए यही काम करेंगे, क्योंकि दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं तो दोनों बिंदुओं के लिए हम इस तरह से निकालेंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर बराबर आठ वाई, तो यहाँ से जब हम इसका अवकलन करेंगे तो यह आएगा दो एक्स बराबर आठ और वाई का हो जाएगा d y by d x, ठीक है। तो यहाँ से d y by d x का मान किसके बराबर आ जाएगा, d y by d x बराबर आ जाएगा आपका दो एक्स बटे में आठ यानी कि एक्स बटे में चार। और जब हम इसमें ज़ीरो ज़ीरो रखेंगे, ठीक है, तो ये आपका m1 था और ये आपका क्या है m2 है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ज़ीरो बटे में चार यानी कि ज़ीरो के बराबर। ये आपकी समीकरण दो होगी। तो देखिए एक एक स्पर्श रेखा की प्रवणता आ रही है अनंत और एक स्पर्श रेखा की प्रवणता आ रही है ज़ीरो। तो जब भी कभी ऐसा होता है तो एक तो x अक्ष का समीकरण होता है यानी कि y बराबर ज़ीरो, तो y बराबर ज़ीरो में यहाँ पर प्रवणता कितनी आ जाएगी, वो ज़ीरो होगी, यानी कि ये तो ये कौन सी प्रवणता है m बराबर ज़ीरो, ये प्रवणता है आपकी m2, तो ये आपकी दूसरी हो जाएगी m2। और जहाँ पर प्रवणता अनंत के बराबर आती है वो कौन सा समीकरण, वो किसका समीकरण होता है, y अक्ष का। Y अक्ष का समीकरण क्या होता है, x बराबर ज़ीरो। और आपको पता है कि x अक्ष और y अक्ष के बीच में कोण कितना होता है, नब्बे डिग्री का कोण होता है। मतलब ये दोनों एक दूसरे को यहाँ पर नब्बे डिग्री पर काट रहे हैं, यानी कि इनका जो स्पर्शी का समीकरण है वो एक तो ये है, ठीक है, और इसके लिए स्पर्शी का समीकरण ये है। ये थोड़ा सा मैं और इधर ऐसे कर देता हूँ क्योंकि ये इसको स्पर्श कर रहा है ना एक्स अक्ष को, और ये वाई अक्ष को स्पर्श कर रहा है इस तरह से, ठीक है। चलिए अब हम क्या निकालेंगे, अब हम बिंदु चार कॉमा दो पर निकालते हैं। तो बिंदु चार कॉमा दो के लिए, बिंदु चार कॉमा दो, तो देखिए चार कॉमा दो पर क्या आएगा, सबसे पहले हम m1 लिखते हैं, तो m1 क्या आ जाएगा, dy by D x कौन से बिंदु पर, बिंदु चार कॉमा दो पर। तो ये m1 वाला निकालेंगे हम, ये जो m1 वाला dy by D x आया है, तो ये कितना आया है, एक बटे में दो वाई। तो यहाँ रखते हैं एक बटे में दो गुणा y का मान कितना है, दो है, तो ये हो जाएगा आपका एक बटे में चार, ठीक है। अब हम निकालते हैं m2, तो m2 बराबर कितना होगा, dy by D x, ये दूसरे वक्र का है और कौन से बिंदु पर, चार कॉमा दो पर। तो दूसरे वक्र के लिए जो dy by D x था वो क्या था, x बटे में चार, तो यानी कि यहाँ से कितना आ जाएगा, चार बटे में चार, क्योंकि x का मान कितना है, चार है, तो ये आ जाएगा आपका एक, ठीक। अब हम यहाँ पर कोण निकाल देंगे, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, थीटा का सूत्र होता है टेन इनवर्स, दो वक्रों के बीच में जो थीटा का सूत्र होता है वो क्या होता है, tan inverse m one difference m two और बटे में वन प्लस एम वन गुणा एम टू, ठीक है। तो यहाँ से ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका टेन इनवर्स, और m one difference m two का मतलब ये है कि एम वन और एम टू में से जो बड़ा है उसमें से छोटे वाले को घटाएंगे। तो यहाँ बड़ा कौन है, यहाँ एक बड़ा है, तो यानी कि एक माइनस का एक बटे में चार और बटे में एक प्लस एक गुणा एक बटे में चार, ठीक। तो यहाँ से थीटा बराबर कितना हो जाएगा बताइए, यहाँ से आपका थीटा हो जाएगा टेन इनवर्स, और ये चार एकम चार में से एक गया तीन बटे चार, और बटे में कितना आएगा, बटे में आएगा आपका चार एकम चार और एक पाँच बटे में चार, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका टेन इनवर्स चार से चार कट जाएगा तो ये आ जाएगा आपका तीन बटे में पाँच। ये आपका थीटा का सूत्र होगा टेन इनवर्स तीन बटे में पाँच, यही आपका कोण होगा। तो उसने अब ये देखिए ये दो कोण क्यों आ रहे हैं हमारे पास, ये दो कोण हमारे पास इसलिए आ रहे हैं क्योंकि दो बिंदु हैं जिस पर वक्र एक दूसरे को काट रहे हैं। एक तो ये वाला बिंदु है जो मैंने आपको दिखाया है, ठीक है, एक तो ये वाला बिंदु है चार कॉमा दो और एक ये बिंदु है जीरो जीरो, इसलिए हमें दोनों पर अलग अलग कोण निकालना पड़ा। तो एक पर तो वो नब्बे डिग्री पर काट रहे हैं और दूसरे वाले बिंदु पर वो कितने कोण पर काट रहे हैं, टेन इनवर्स तीन बटे पाँच पर। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हल करके बता देंगे।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।